दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से जियां दोस्तों आथ पुरे दिन की कई महत्पूर और बड़ी खबरे निकल कर सामने आ रही हैं जाने के सभी खबरों को विस्तार से तो दोस्तों खबरों में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को एक प्यार बरा लाइक ज़रू कर दें और ताजा खबरों को जाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरू कर लें तो देखते हैं पहली बड़ी खबर क्या निकल कर आ रही है बैटक खत्म होने के बाद पियम बोले जम्मो कश्मीर में लोकतंतर को मस्बूत करना हमारी पहली प्रात्मिक्ता जी आपको बताते कि पतानमंती नरेंद मोदी ने कल गुरुवार को जम्मो कश्मीर के नेताओं के साथ सर्वदली बैटक की अद्धिक्षता की और करीब साले तीन घंटे तक चली इस बैठक में पियम मोदी ने जमो कश्मीर राजितिक अनिश्चितितक के माहौल को खत्म करने के उद्देश से कश्मीरी निताओं के साथ कई मुद्दो पर चेचा की बैठक के बाद मीडिया से रूबरू होते हुए अपनी पार्टी के नेता अलताफ बुखारी ने बताया कि बातचीत बड़े अच्छे महौल में हुई और वहीं अप पियम मोदी की तरफ से बैठक के बाद की पहले प्रतिकरिया सामने आई है जहां पुदा दे कि जमो कश्मीर को लेकर बुलाएगे सर्वदली बैठक समापतो होने के बाद पियम मोदी ने ट्विट कर कहा कि वे दिली और दिल की दूरी को खत्म करना चाहते हैं उन्हें कहा कि जमो कश्मीर के राजनितिक निताओं के साथ आज की बैठक एक विक्सित और प्रगति शील जमो कश्मीर की दिशा में चल रहा है प्रियासों में एक महतपोर कदम है जहां सर्वगिर्ण विकास को आगे बढ़ाया गया है पियम ने आगे कहा कि हमारी प्राथ मिक्तार जमो कश्मीर में जमीनी स्थर पर लोकतंतर को मजबूत करना है पर इसीमन तेजगती से होना चाहिए ताकि चुनाओ हो सके और जमो कश्मीर को एक चुनी हुई सरकार मिले जो प्रदेश के विकास पत को मजबूती दे शिव सेना रेकसा राहूल गांधी पर तंजिकार ट्वीटर पर पीम की आलोचना से कुछ नहीं होगा जमीन पर उतर है जी हम बात करने कि महाराश्च में शिव सेना और कॉंग्रिस की बीच जुबानी जंग थमती हुई नजर नहीं आ रही है हाली में कॉंग्रिस के प्रदेश अधिक्ष नाना पटोले ने जब बयान दिया कि अगामी विदानसवा चुनाव में उनकी पार्टी अकेले ही उतरेगी तो राजसवा सांसा संजराउत ने भी पलटवार करने में देर नहीं लगाई और कहा कि शिव सेना भी अपनी पादिकी में लिखा कि कर हमारी पार्टी का पचपनवस थापना दिवस है था और मुखबंते शिव सेना के अध्र शुद्ध उठाकरे ने महाराष्ट में अकेले चुनाव लड़ने की बात कर रहें लोगों के लिए कहा कि अगर वे ऐसा करेंगे तो फिर हम क्या करेंगे क क्या हम बैठे रहेंगे जो अकेले चुनाव लड़ना चाहते हैं उन्हें लड़ने दीजिए कोगनिस सानसाद राहूल गांदी को भी सला है कि वो केवल ट्वीटर पर प्रदानमंती नरेंद्र मुदी के अलोशना तक ही सीमित ना रहें बलकि जमीन पर उतरे राहूल गां मिला है तो वो भी कमेंट करके जरूर बताएं कि सरकार की कौन सी योजना आप तक नहीं पहुंची है जिसे की आपकी बात हमारे चैनल की माध्यम से सरकार तक पहुंच जाए तो चलिए बड़ते हैं अगली बड़ी खबर की ओर आर्टिकल 370 को लेकर बोली ममता बनर जी कहा सरकार की इस फैसले से देश विश्विस्तर पर कलंकित हुआ जी हम बात रहे कि जमो कश्मीन को लेकर पीम मोदी की एहम बैटक शुरू हो गई है जानकारी के मताबिक इस बैटक में कुछ एहम फैसले लिए जा सकते हैं और अब इस बैटक के बीच बंगल के मुखमंतरी ममता बनर जी की तरफ से बड़ा बयाना है प्रेस कांफरेंस के दुरान जब सीम से इस मीटिंग को लेकर सवाल पूछा गया तो उन्हें दो टुक कह दिया उन्हें मीटिंग के एजेंडर के बारे में कुछ नहीं पता है आपको बता दे कि इस बैटक में चार पूरों मुखमंतरियों सहीत 14 नेता शामिल है सीम अम्ता बनर जी ने कहा कि मुझे नहीं पता कि पहली बार में राजी का दर्जा हटाने का क्या कारण था इसके कारण देश का नाम विश्विस्तर पर कलंकित हुआ आपको दादे उन्होंने आगे कहा कि जो कोई भी बिजेपी पर सवाल उठाता है वे देश द्रोही है सीम अम्ता ने कहा कि कश्मीर के आजादी नहीं चीननी चाहिए सीम अम्ता ने सवाल किया कि दो साल में बिजेपी नेता कि सिवाय कोई भी कश्मीर नहीं जा सका क्या सिर्फ BJP देशभक्त हैं बाकी सब आतंगवादी हैं ममताबन जी ने क्रशी कानूनों को लेकर भी भाठवापन निशाना साधा और कहा कि किसानों की तीन कानूनों को रद करने की मांग बिल्कुल सही है और PM के बैठक पर कॉंग्नेस प्रवक्तर रागनी नैक ने कहा कि इस पहल का हमारी पार्टी स्वागत करती है उन्हें ने कहा कि अनंत तब PM मोधी ने सवाल में थोड़ा सा विश्वास तो दिखाया है इसी विश्वास के चलते आज नेताओं को बुला कर मीटिंग हो रही है बाचीत कर रहे हैं ये अच्छी बात है अगर यही बाचीत उपस जरूर बात की है मिघाले में हाई कोट का अनुष्वार नोक अलंगन जी आपको दाते की मेघाले हाई कोट ने कहा कि जबरिं टीका करणों भारत ही समयदान के अनुशित उन्नीज 1 जी के तहत अनिवार मॉलिक अदिकार shutting न करता है। अदालत ने का कि दुकानदारों टैक्सी चालों को अधिक को अपने व्यवसा या पेशों को फिर से शुरू करने के लिए एक शर्त के रूप में टीका लगाने के लिए मजबूर करना इसे जुड़े कल्यार के मूल उदेश को प्रभावित करता है अदालत ने एक सवता संग पने अदिश विश्विनात सोमददर और नेमूर्थी एचस थांग्खियू के पीट ने ये भी कहा कि टीका करण समय की आवशकता है और कोविट-19 महामारी के प्रसार को रोखने के लिए एक आवश्यक उपाय है हलागी पीट ने जोर देकर कहा कि राजी सरकार ऐसी कोई क परहा की लगबग एक सो साथ साल पहले नियोक हॉस्पिटल्स के श्रेंड्रोफ के वी सुसाइटी में एन्वाई जस्टिस कार्डोजो ने फैसला सुनाया था कि व्यस्क वर्षो और सुस्त दिमाग के प्रतेक इनसान को ये निर्धारत करने का अधिकार है कि उनके शरीर क के साथ क्या किया जाना चाहिए? ये फाइजर कोरोना वैक्सीन की सप्लाई के लिए भारत के साथ एक समझाता करने के अंतिम चरण में हैं। भारत में दूसरी लहर के पीछे डेल्टा वैरियंट को कारा माना जाता था। वैरियंट का एक दूसरा म्यूटेंड डेल्टा प्लस भारत के अलावा यू के और यूएस सही तो कुछ अनदेशों में भी रिपोर्ट किया गया है। नए वैरियंट मिलने के बाद से भी वैक्सीन बनाने वाली कमपनियां ये रिसर्च करने में जुड़ गई हैं कि उसका टीका इनके खिलाफ कितना प्रभावी है। रैटर्स ने कहा है कि इसराइल में फाइजर के चिकतिसा निदेशक एलोन रैप अपोर्ट ने स्थाने पर सारक आर्मी रेडियो को बताया है कि लैब में चल रही रिसर्च के अनुसार कोरोना वायरस डेल्टा वैरियंट के खिलाफ उसकी वैक्सीन 90 फिसिदी तक प्रभा भावी ऑंचे इस बयान से भारत सरकार को भी राहत मिलेगी फाइजर भारत में टीके कि अपूर्थी के लिए पोरी तरह त्यार है उसे सरकार स्यनुमक्ति का इंतिजार है अगर वैक्सीन देश को मिल जाती है तो ऐसे में भारत में व्यापक इस्तर पर चल रहे टीका करन अभियान को और गती मिलेगी के इन दिस्वासमंताल ने कहा की भारत के टीका करने अबग्यान का हिस्सा रहे दो टीके कोविट शील और कोवैकसीन दोनों डेल्टा वेर्येंट के खिलाब प्रभावी हैं भारत में फिलार तीन वैकसीन कोविट शील, कोवैकसीन और पूतनिक V को एमेजेंसी उप्योग की मनजूरी मिली है 5G को लेकर Reliance का बड़ा एलान कहा देश में सबसे पहले देगा ये सर्वीस मिलेगी एक GBPS की स्पीड जी आपको बता देए कि Reliance Industry ने आज अपने Annual General Meeting में कई बड़ी घोशनाएं की Company ने Geophone Next का एलान किया वहीं Green Energy जैसे बड़े प्रोजेक्ट को लाँच किया और वहीं 5G Network को लेकर भी Company के चेर्मेन Mukesh Ambani ने बड़ा एलान किया है Mukesh Ambani ने कहा कि देश की पहली 5G सर्विस रिलाइंस देगी और ने कहा कि रिलाइंस देश में सबसे पहले 5G Network लेकर आएगा जिसके तहट लोगों को 1GB PS की स्पीर से इंटरनेट की सुविधा मिलेगी Mukesh Ambani ने कहा कि जियो भारत को 2G से मुक्त कर 5G से युक्त करेगा के आरके को जटका कोट ने सल्मान खान के खिलाफ वीडियोस कॉमेंट्स पोस्ट करने से रोका जिया आपको दादे कि कमाल राशिद खान और फिक्यार के और एक्रर सल्मान खान की बीच चल रहा विवात लगातार सुर्फियों में हैं इसे बीछ इस मामले में क्यार के को बड़ा जटका लगा है जिहां बुदवार को मुंबई कोट ने कमाल राशित खान पर अस्थाई रूप से प्रतिबंद लगा दिया कोट ने कहा कि वे सल्मान खान के बारे में अपमान जनक सामगरी ना पोस्ट करें हलाकि क्यारके के पास अभी इसकी कॉपी नहीं आई है क्यारके का कहना है कि उन्होंने कभी सल्मान के बारे में कुछ गलत नहीं कहा है वे तो बल्कि उनकी फिल्मों के सिर्फ रिवियू देते थे सल्मान खान ने कमाल खान के खिलाफ उनके द्वारा पोस्ट किये गए अप मांजनक ट्वीट और वीडियो के लिए मुकदमा दायर किया है देसके लीगल के माद्यम से दायर मुकदमे में दावा किया गया है कि मानहानिकार टिपनी करने के अलावा कमाल खान ने सल्वान खान के पंजीकरत ट्रेड मार्क, बिंग हुमन पर धोकादड़ी, हेरफिर और धन्शोदन में शामिल होने का भी आरोप लगा है हाई कोट में महाराश सरकार ने कहा कि मुंबई में 2000 से ज्यादा लोग हुए फर्जी टीका करण के शिकार जी आपुदादे के महाराश की राज़ाने मुंबई में 2000 से ज्यादा लोग फर्जी तरीके से कोरोना टीका करण कर रहे सेंटरों का शिकार बने हैं गुरुआर को राजी की उद्ध ठाकरे के नेतवत वाली सरकार की ओर से बॉंबे हाई कोट को ये जानकारी दी गई है राजी सरकार के वकील मुख लोग अभी योजक दीपक ठाकरे ने अदालत में कहा कि शहर में अब उतक नौ फर्जी कोरोना वैक्सिनेशन शिवीर लगाए जाने के मामले सामने आ चुके हैं हाई कोट मामले की अगली सुनवाई 29 जून को करेगा कोट ने अगली सुनवाई पर राजी सरकार और BMC को अदालत के सवालों और निर्देशों से सम्मनित पर हलफ नामा दाखिल करने को कहा है दीपक ठाकरे ने बताया कि इस मामले में पुलिस अब तक चार अलग-अलग FIR दच कर चुकी है और जाच में जूटी है राजी सरकार के और से मुक ने अदिश दीपांका दत्ता और नेमूर्थी जीएस कुलकरनी के पीट के सामने इस मामले की जाच पर स्टेटस रिपोर्ट भी सम्मिट की गई है महराज सरकार के वकील ने अदारत को बताया कि पुलिस ने अब तक के 400 गवाओं के बयान दर्च किये हैं और जाच करता आरोपी चिकितिसक की खोट की जा रही है साइकल पर अंडा ब्रेड बेचते नजर आये सोनो सूद उनका वाइरल हुआ वीडियो जी आपको बताते कि अभी ने था सोनो सूद हर देशवासी के रियल हीरो बन चुके हैं उनके नेक कामों के चलते फैंस उन्हें भारत रत्न से सम्मानित करने की मांग भी कर चुके हैं पिछले साथ से लगाता सोनो सूद मदद का सिलसला कायम रखते हुए अभी भी सोनो सूद सोशल मीडिया के माद़म से लोगों की मदद कर रहे हैं लेकिन सोशल मीडिया पर सोनुसूद फिलहाल एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें वे अंडे और ब्रेड साइकल पर बेशते नजर आ रहे हैं Instagram पर Sonosud ने खुद एक वीडियो शेयर किया और इस वीडियो में Sonosud अंडा ब्रेड साइकल पर बेचते दिख रहे है वीडियो शेयर करते हुए वे लिखते है कि Free Home Delivery 10 अंडे पर एक ब्रेड फ्री जियाब उतादे सोनू सूदे बताया है कि वैं अपना सूपरमार्केट खोल रहे हैं, इसका नाम होगा सोनू सूद का सूपरमार्केट कुछ लोगों का कहना है कि मॉल बंद हो गए हैं, लीजिये सबसे जरूरी समान और महंगी सूपरमार्केट तयार है मेरे पास सब कुछ है, ब्रेट से लेकर रस्क आदी, होम डिलिवरी के लिए भी मैं तयार हूँ, जल्द ही ओर्डर करें, लेकिन ध्यान लगिए होम डिलिवरी का पैसा लगेगा बता दे कि सोनुसूद इससे पहले ऐसी कई वीजियो शेयर कर चुके हैं, जिसमें सोनुसूद दढ़ारा चाकुछुरी तेज करवाने की मेरी नदुकान, सोनुसूद टेरिनिंग शॉप समित कई काम की जानकारी उन्होंने दी थी सोनुसूद के वर्फरंट के बात करें तो वे रोही शिट्टी की फिल्म सिंबा में नजर आये थे, जिसमें ररदीफ सिंग लीड रोल में थे, इसका अलावा उन्होंने किसान फिल्म का ऐलान किया था, और अक्षर कुमा स्टार फिल्म प्रत्विराज में भी वो दिखे ट्रेन यात्रों के लिए एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है, जिसमें यात्री का नोट कर ले कि रेल्वे ने शुरू की शताब्धी समेथ 17 स्पेशल ट्रेने, जियांपो दादे की ट्रेन से यात्रा करने वालों के लिए खुशकबरी है, यात्रों की सुविधा का ध्या में रखते हुए कोरोना की दूसरी लहर के कम होते ही पर्शिम रेल्वे ने 17 जोड़ी स्पेशल यात्री ट्रेनों को पट्री पर दोड़ाने का फैसला किया है, कोरोना में कमी के चलती यात्रों की संक्या बढ़ने लगी है, जिसके बाद रेल्वे ने भी यात्रों को सहू आउचने पर तक COVID-19 से जुड़े सभी स्टेंडर्ड प्रोटोकॉल का पालन करना होगा, और वहीं जा लेते हैं सोने का भाव, जी आपको दाते कि सराफ़ा बजार में सोने के दाम 152 रुपए परती 10 ग्रावट देखने को मिली, आज सोने का दाम 46,880 रुपए परती 10 ग् पर रही है, और दोस्तों में एक लिए करने जाने ते क्या देश बर मौसम के ताजा हाला, जी आपको दादे के बिहार, यूपी समेट इन राज्यो में भारी बारिश जाने सफते के मौसम का क्या है हाल, जी आम बात करने के पूर्वी, यूपी, बिहार, पश्री मंगाल, ओडिसा जारकन सहीद आनने कई हिस्सों में जहां मानसून सक्री है वहां जमा जम बारिश हो रही है बिहार में 28 जून तक इसी तरह बादल बरस्ते रहेंगे और वें दिल्ली इंसियार में गर्मी और उमस से लोगों को परिशान कर रखा है मौसम विग्यानिकों की मताबिक दिल्ली वासियों को गर्मी से रहत के लिए अभी एक हफ्ते तक इंदिजार करना पड़ सकता है 26-27 जून तक दिल्ली में बारिश की संभावना है और जिन राजे में भारी बारिश की संभावना है उनमें उत्रप्रदेश, मद्रप्रदेश, जारकन, पशिमंगाल, सिक्क सिक्किम, उत्री उडिशा, चतिसगर, बिहार, जारकन में भारी बारिश देखने को मिलेगी उपर हिमाले, पशिमंगाल, सिक्किम में गुरुवार और शुकुरुवार को तेज बारिश की संभावना है मौसा विभार के मताबिक पुर्य बिहार, उत्रप्रदेश, अरुन पूरी मद्रप्रदेश, महराज, तलंगाना, तटी, आंधर प्रदेश, गुवा, तटी, करनाटक, अनमान और निकोबार, द्विप, समू और लक्षदीप में चिटपूर बारिश और गरच के साथ छीटे पढ़ने की संभावना है, लदाक में चिटपूर बारिश या मद्रप्रदेश, उत्राखन, पंजाब, हरेणा, गुजरात, केरल और तमिलाडू में चिटपूर बारिश और गरच के साथ छीटे पढ़ने की संभावना है, पंजाब, हरेणा, राजिश्टान और मद्रप्रदेश के कुछ इसों में अधिक्तम ताप 5-40 डिग्री सलस्य से उपर रहने की संभावना है, तो दोस्तों ये थी अब तक की सबी बड़ी खबरों की अपडेट्स, टूडे ब्रेकिंग नियूज और लेटेस्ट खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरू कर दें, अपने दोस्तों और रिलेटिव्स के साथ, तो दोस्तों फिर मिलेंगे काम की खबरों और सरकारी यूजनाओं की एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों,